Hello friends, I am dr kamla upadhyay. आज का लेक्चर carp farming पे बेस्ड है। Carps, जिन्हें कि हम major indigenous carps भी कहते हैं या इन्हें Indian Major carps भी कहा जाता है। तो आज के लेक्चर में हम carps किसे कहते हैं इसके बारे में जानेंगे और जो फिशेज हैं इसका हमारी कंट्री में, हमारे देश की इकोनॉमी में क्या योगदान है उसके बारे में बात करेंगे। हम देखेंगे कि कितनी तरह के carps होते हैं, इनको carps क्यों कहा जाता है, इनकी क्या वैरायटी है, क्या इनके गुण हैं और इसके साथ ही इनकी farming कैसे की जाती है। तो आज के लेक्चर में हम इसके बारे में बात करेंगे और इसके साथ ही साथ जो इनको कल्चर करने के लिए फार्म्स बनाए जाते हैं उसमें कितनी तरह के पॉन्ड्स होते हैं उसके बारे में भी आज के लेक्चर में हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इसके पहले कि मैं आपसे carp farming के बारे में बातें करूं, उसके पहले मैं आप सभी व्यूवर्स का जो कि यहाँ पे दिखाए गए हैं, जो आप डिफरेंट कंट्रीज से बिलोंग करते हैं, मेरे जो last video snow trout farming पे जो मेरा लास्ट वीडियो था उसमें आपने उससे आज जब मैं इसके बारे में बात कर रही हूँ तब तक 59K में आपने उसको पहुँचा दिया है और मैं आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू कहना चाहती हूँ उस वीडियो के लिए। आप देख सकते हैं कि कितनी कंट्रीज़ में वो देखा गया है, मोर देन 45 कंट्रीज़ में वो देखा गया है और जब तक कि ये आगे पब्लिश होगा तब तक शायद और कंट्रीज़ उसमें बढ़ जाएंगी। बावजूद इसके कि वो हिंदी में वो वीडियो था, हमारी अपनी इंडियन लैंग्वेज में था, उसके बावजूद भी संसार भर में वो वीडियो देखा गया और उसके लिए मुझे बहुत खुशी है। और साथ ही फिर मुझे फील हुआ कि हमारी हिंदी लैंग्वेज को न जानते हुए भी कितने ही व्यूअर्स ने उसको देखा है और शायद जो उसमें टेक्स्ट है उसको उन्होंने रीड किया होगा और मेरी जो लैंग्वेज है उसको कई ऐसे होंगे जो उसे समझ नहीं पाए होंगे। तो इसीलिए उन सभी व्यूअर्स को, इन सभी कंट्रीज़ के जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, इन लोगों को देखते हुए मैं अपना carp farming का जो वीडियो है इसका English वर्जन भी मैंने इसका बनाया है, तो आप इसको ज़रूर देखें। जिन्हें हिंदी समझ में नहीं आती है वो English में उसे देखें और उससे फ़ायदे उठाएं। यही मैं आप सभी से आशा करती हूँ और मैं ये भी आशा करती हूँ कि आप मेरे इसी तरह से आप वीडियोस आप देखते रहेंगे, अपने फ्रेंड्स के बीच में उनके बारे में बातें करेंगे, उसे सब्सक्राइब भी करवाएंगे और आप ही की हेल्प से मैं ग्रो कर पाऊँगी और आप ही की हेल्प से मैं आगे बढ़ पाऊँगी, क्योंकि एक अकेला कभी भी आगे जाके कभी भी वो आगे नहीं बढ़ सकता है जब तक कि उसके साथ में सभी लोग ना हो। तो जब तक उसके साथ में परिवार के लोग नहीं होंगे तब तक कोई भी आगे नहीं बढ़ सकता। इसलिए ये जो डिजिटल वर्ल्ड है उसमें आप ही लोग मेरी फैमिली हो और मुझे आगे बढ़ता हुआ देख के आप लोगों को भी मैं जानती हूँ कि बहुत ही खुशी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं फिर आज का वीडियो carp farming पे हिंदी में।
सो फ्रेंड्स, major carps के बारे में हम जानें इसके पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमारे भारत देश की matsya utpadan में क्या स्थिति है। तो आप लोगों को ये जान के बहुत खुशी होगी कि हमारा भारत देश या इंडिया संसार का सबसे बड़ा matsya utpadan करने वाला देश है और इस जो ये matsya utpadan है, इस उद्योग ने हजारों लोगों को यहाँ पे रोजगार प्रदान किया हुआ है। और ये सिर्फ उन लोगों को ही रोजगार प्रदान नहीं कर रहा है जो matsya utpadan से जुड़े हैं, इसके अलावा भी इनडायरेक्टली भी इसने दूसरे जो रोजगार हैं उनको एक आधार भी इसने प्रोवाइड किया हुआ है, आधार दिया हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से जो हमारे matsya utpadan से और इससे इनडायरेक्टली जो जुड़े हुए जो उद्योग हैं उनसे जो टोटल लगभग जो इनकम जो होती है, तो ये वाला जो क्षेत्र है लगभग 60 करोड़ जो है इतना हमारा नेशनल इनकम ये प्रोवाइड कर रहा है, हमारे भारत देश को इतना ये आर्थिक मदद कर रहा है। ठीक है, तो आप सोच सकते हैं कि ये किस तरह का और कैसा फील्ड है और कितना बड़ा फील्ड है जिसने हजारों लोगों को नौकरी तो दी ही दी है, साथ ही इसने हमारे जो देश की इकोनॉमी है उसको भी बढ़ाया हुआ है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा कि इनडायरेक्टली दूसरे जो उद्योग हैं वो भी इससे जुड़े हुए हैं, क्योंकि matsya utpadan का मतलब सिर्फ matsya utpadan करना नहीं है, उसको बेचना है, उसका प्रिजर्वेशन करना है और उसके कल्चर के दौरान जो अलग-अलग गियर्स या इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है तो उनके लिए ज़रूरी है कि जो दूसरे उद्योग हैं वो उसे बनाएं। तो इस तरह से इनडायरेक्टली दूसरे उद्योग भी इससे जुड़े हुए हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो matsya utpadan है ये सिर्फ matsya utpadan उद्योग नहीं है, इसने और भी दूसरे उद्योगों को भी इसने एक बेस प्रोवाइड किया है और इस तरह से इसने हजारों लोगों को अलग-अलग क्षेत्र में इसने रोजगार भी प्रदान किया हुआ है। चलिए अब थोड़ा carps के बारे में जान लें, उसके बाद हम इसके जीनस के बारे में जानेंगे। सो फ्रेंड, आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो इस वर्ड को ही पहली बार सुन रहे होंगे, तो उन लोगों के लिए मैं थोड़ा सा बता देना चाहती हूँ कि फ्रेंड carps जो हैं वो एक्चुअली फिशेस हैं और ये जो हमारी पाइसेस सीरीज है उसके सेवन क्लासेस में से जो टेलियोस्टोमाई क्लास है उसकी, जिसमें कि बोनी फिशेज आती हैं, उसकी सब क्लास एक्टिनोप्टेरिजाई के अंदर ये फिश आती है और इन्हें फ्रेश वाटर aquaculture के अंदर इनको कल्चर किया जाता है, क्योंकि इनका जो ग्रोथ रेट है यानी कि जो इनका बढ़ने की जो क्षमता है इन फिशेज में वो बहुत ही कम टाइम में ये बहुत ही ज़्यादा अपना फास्ट ग्रो कर जाती हैं, जिसकी वजह से इनका बॉडी वेट बहुत ज़्यादा बढ़ता है और इनको पालना आ, किसी मेंटेन्ड पॉन्ड में इनको पालना बहुत ही आसान है। यानी कि अगर आप farming करना चाहते हैं तो इनके fish farm आप आसानी से कल्चर कर सकते हैं और उससे हाई प्रोडक्शन ले सकते हैं, यानी कि जो उत्पादन है उस उसका बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा हो सकता है।
तो इस तरह से जो carps हैं ये इसमें भी दो वैरायटी हैं, जिसमें कि हमारी Indian Major carps आती हैं जो कि हमारे ही देश की नेटिव फिशेस हैं, जो यहीं की रहने वाली फिशेस हैं, ठीक है, जिन्हें कहीं से नहीं लाया गया है, तो उन्हें हम कहते हैं Indian Major carps. और उसमें तीन जनरा या तीन जीनस उसमें ली गई हैं, जैसे कतला, दूसरी है labeo और तीसरी है सिराइनस। तो जो जीनस कतला है इसकी जो फिश है वो है कतला कतला स्पीशीज, और जीनस labeo जो है इसकी जो जीनस स्पीशीज ली गई है वो है labeo rohita. इसके अलावा labeo कालबासु को भी carps के अंदर इसको कल्चर किया जाता है। और जो तीसरी स्पीशीज है हमारी cirrhinus mrigala, जो कि जीनस सिराइनस की है, ठीक है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये बहुत ही कम टाइम में इनका ग्रोथ रेट बहुत फास्ट होता है, तो इन इनसे हाई यील्ड या हाई प्रोडक्शन इनसे लिया जा सकता है। तो इस वजह से जो हमारे matsya utpadan करने वाले जो हमारे किसान हैं वो इसको प्रेफरेंस देते हैं, यानी कि उनकी फर्स्ट चॉइस होती है इन carps को पालना, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा वो फ़ायदा ले लेते हैं बहुत कम टाइम में, इस वजह से। तो Indian Major carps के अलावा जो दूसरी carps हैं उन्हें हम कहते हैं exotic carps. और ये exotic carps जो हैं दूसरी कंट्री से ला के इन फिशेस को हमारे इंडियन वाटर में उसको इंट्रोड्यूस किया गया है। तो इस तरह से जो फिशेस हैं वो हैं common carp, सिल्वर carp और grass carp. इसके अलावा भी carps हैं जैसे स्केली carp है, इसके अलावा leather carp है, तो ये सब भी इन carps के अंदर आती हैं। तो जो हमारे इंडिजिनस major carps हैं ये आप समझ सकते हैं कि एक साल में इनका जो प्रोडक्शन है farming के दौरान चार हज़ार के जी पर हेक्टेयर पर ईयर इनका उत्पादन रहता है। इसी तरह से अगर हम exotic carps का लें तो उसका तीन हज़ार के जी पर हेक्टेयर पर ईयर रहता है। और अगर इन दोनों ही को, यानी कि जो हमारी इंडिजीनस carps हैं उनको मिक्स कर दें इन exotic carps के साथ में और इस तरह से इनका मत्स्य पालन किया जाता है, तो उससे और भी ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, यानी कि उससे और भी ज़्यादा अधिक उत्पादन होता है और जिससे कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा लिया गया है। और वो है लगभग आठ हज़ार के जी पर हेक्टेयर पर ईयर। इसके अलावा जो पॉलीकल्चर के अंदर जो इनका प्रोडक्शन किया गया उसमें जो लोगों ने जो रिपोर्ट किया कि इनसे उन्हें ग्यारह हज़ार के जी पर हेक्टेयर पर ईयर तक का भी उनको बहुत उनको प्रोडक्शन मिला है। इस तरह से इनका जो एक आर्थिक जो लाभ है वो बहुत ज़्यादा रहता है किसानों को, जो matsya utpadan करते हैं उन किसानों को। तो इस वजह से जो carps हैं वो बहुत ही ज़्यादा फेमस फिशेज हैं, चाहे वो इंडिया है चाहे वो दूसरी कंट्रीज़ है। चलिए अब जान लें कि ये जो फिशेस हैं इनको carps क्यों कहा जाता है, carp क्यों कहा गया है या मेजर carp इनको क्यों कहा जाता है। सो फ्रेंड, जो major carps या जो carps कैटेगरी के अंदर आने वाली जो फिशेस हैं इनमें कुछ पर्टिकुलर इनके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं या इनमें कुछ ऐसे गुण हैं जिनकी वजह से इनको, इनका कॉमन नेम आप कह सकते हैं carps, ठीक है। तो इसलिए इनको carp कैटेगरी के अंदर इनको रखा गया है। तो उसमें सबसे पहला जो कारण है वो है ये पानी में रहने वाले जो पेड़ पौधे हैं उनको खा सकती हैं, उसमें रहने वाले जो छोटे छोटे से जो एनिमल्स हैं उनको खाती हैं। उसके अलावा अगर सड़े गले जो उसमें वीड्स हैं, सड़े गले उसमें पौधे हैं तो उनको भी खाती हैं, और उनके जो सड़े गले जो डिब्रीज हैं उन्हें भी खाती हैं। इसके अलावा किसी भी तरह का वहाँ पे पानी में किसी भी तरह का अगर कोई चीज़ है ये उसको खा सकती है, ठीक है। तो ये कहने का मतलब है कि पानी में डूबी हुई ये हर चीज़ को खाने वाली फिशेज हैं, क्योंकि इनमें अलग-अलग इनका फीडिंग हैबिट है, खाने का इनका नेचर, यानी कि कुछ हर्बीवोरस हैं तो कुछ इसमें कार्निवोरस हैं, ठीक है, या कुछ ओमनीवोरस हैं, या दोनों ही तरह की फिशेज हैं। कार्निवोरस से इसमें हम कम ही कहेंगे क्योंकि ये ओमनीवोरस ज़्यादा हैं ये फिशेस, और इसके अलावा ये हर्बीवोरस होंगी या फिर ये ओमनीवोरस होंगी, ठीक है। और हाँ, कुछ इनमें ऐसी भी हैं जो डिकेइंग वीड्स को खा रही हैं, ठीक है, यानी कि जो डिकम्पोज्ड जो थिंग्स हैं उनको भी ये खा सकती हैं, तो इसलिए इनको पालना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसके अलावा जो दूसरा इनका गुण है जिसकी वजह से हम इनको carp कह रहे हैं वो है इनका पानी में जो ऑक्सीजन का जो चढ़ाव या उतार है उसको ये आसानी से सहन कर जाती हैं, इस वजह से इनको पालना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसके अलावा जो इनका पानी में रहने के दौरान अगर पानी का टेम्परेचर बहुत हाई हो जाए या थोड़ी लो हो जाए, कहने का मतलब है कि जो टेम्परेचर का जो वेरिएशन है उसको ये आसानी से सहन कर लेती हैं। इसके अलावा अगर पानी थोड़ा सा ख़राब भी हो गया है, टर्बिड हो गया है, तो उसमें भी ये रह सकती हैं, ज़िंदा रह सकती हैं, तो इसलिए भी इनको carp कहा गया है। इसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट जो इनका गुण है वो है इनका ग्रोथ रेट, यानी कि बहुत ही कम टाइम में ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी हो जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा इनका वेट हो जाता है, जिसकी वजह से इनको carp कहा जाता है और लोग इनको पालना पसंद करते हैं इसी वजह से, क्योंकि फ़िश पालने का मतलब है कि अगर जब फ़िश का वेट होगा तभी जितना ज़्यादा उसका वेट होगा उतना ज़्यादा किसान को फ़ायदा होगा, ठीक है। तो इस वजह से इनको पाला जाता है। इसके अलावा जो इनका ब्रीडिंग का जो इनका नेचर है, यानी कि जब ये ब्रीड करती हैं तो इनके जो बच्चे होते हैं उसका नंबर भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इस वजह से और बच्चे ज़्यादा होते हैं, कहने का मतलब है कि इनमें जो फिकंडिटी है, यानी कि जो इनके एग्स ले करने का जो इनका नंबर है वो भी हज़ारों में रहता है।
आ, मतलब कि अंडे बहुत ही ज़्यादा नंबर में रहते हैं, जिसकी वजह से इनको पालना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके अलावा सबसे बड़ा कारण है इन फिशेस का जो फ्लैश है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और साथ ही बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस भी होता है। तो इस वजह से भी लोग इनको पालते हैं और क्योंकि लोग इन्हें खाना पसंद करते हैं तो ऑब्वियस है कि इनको भी एक मार्केट मिला हुआ है, जिस वजह से इनका कल्चर किया जा रहा है। इसके अलावा इनको हैंडल करना बहुत ही ज़्यादा आसान है और नेट की हेल्प से इनको आसानी से इनको पकड़ा जा सकता है या नेट की हेल्प से इनको आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए इनको कैच किया जा सकता है। और इसके अलावा इनका जो ट्रांसपोर्टेशन है, एक जगह से दूसरी जगह जब इन्हें ले जाना ले जाना पड़े तो उस दौरान भी इनको ट्रांसपोर्ट करना भी बहुत ज़्यादा आसान है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये वो गुण है जिसकी वजह से हम एक पर्टिकुलर फ़िश को हम carp कह रहे हैं या उस फिश को carp कैटेगरी का तभी कह रहे हैं जिनमें ये सभी गुण होंगे। ठीक है, तो इसके अलावा भी एक सबसे बड़ा गुण है इनका ब्रीडिंग हैबिट। तो जैसा कि हमें पता है कि जो फिशेस हैं उनमें ब्रीडिंग हमेशा मानसून सीजन में होती है या फिर इसके लिए कुछ जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है उसके कुछ फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ठीक है, तो अगर इन एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को चेंज करके अपने कंट्रोल्ड कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में जहाँ पे कि हम इन्हें कल्चर कर रहे हैं, अगर हम उन्हें उसी तरह का एटमॉस्फेयर उन्हें देते हैं तो इनका ब्रीडिंग सीजन चेंज किया जा सकता है या अपने अकॉर्डिंगली इनको ब्रीड कराया जा सकता है। ठीक है, तो जैसा कि ज़्यादातर जो फिशेज़ हैं वो मानसून सीजन या फिर आप कह सकते हैं समर सीजन में वो ब्रीड करती हैं। तो जो समर सीज़न की ब्रीड करने वाली जो फिशेज़ हैं, अगर उनको समर की तरह का ही फोटो पीरियड अगर आप उनको देते हैं जाड़ों के दौरान, तब भी वो उस दौरान आपके जो फार्म है उसमें वो ब्रीड कर सकती हैं। तो ये सबसे बड़ा गुण है इन फिशेस का, जिसकी वजह से इनको जो मत्स्य पालन है उसके दौरान ये जो फिश प्रोडक्शन करने वाले जो हमारे फार्मर्स हैं उनकी ये पहली चॉइस बनी हुई है। चलिए अब टाइप्स ऑफ carps के बारे में जान लें कि जो carps हैं उनको कितनी कैटेगरी में उनको कैटेगराइज किया गया है। तो हालांकि इसके बारे में हम पहले सेगमेंट में भी जान चुके हैं कि जो carps हैं उनको दो कैटेगरी में उनको बांटा गया है। पहली जो कैटेगरी है उसमें major indigenous carps को रखा गया है या इन्हें आईएमसी भी कहा जाता है। और इनमें जो carps या जो फिशेस रखी गई हैं वो मेनली हमारे इंडिया की ही नेटिव फिशेस हैं। और इसमें तीन जीनस हैं जैसा कि मैंने बताया, कतला, सिराइनस और labeo. ठीक है, तो जो कतला की जो स्पीशीज है उसमें है कतला कतला और दूसरा है cirrhinus mrigala और तीसरा है labeo rohita. तो आप ये समझ लीजिए कि जो ये तीनों फिशेज हैं ये एक साथ में ही कल्चर की जा सकती हैं और इनसे हाई प्रोडक्शन लिया जा सकता है। तो इसके बारे में हम आगे जो सेगमेंट है उसमें जानेंगे कि इसके अलावा भी क्यों हम इन carps को कल्चर कर रहे हैं। तो जो हमारी जो Indian major carps हैं, अगर हम इसको हमारे देश का जो टोटल aquaculture प्रोडक्शन के वे में अगर हम लेते हैं तो उसमें जो टोटल aquaculture प्रोडक्शन है उसमें 87 परसेंट इनका अकेले ही योगदान है। यानी कि जो 87 परसेंट जो प्रोडक्शन हो रहा है वो सिर्फ इन इंडिजीनस carps की वजह से ही हो रहा है। तो ये अपना योगदान हमारे देश की, देश को दे रहे हैं। इसके अलावा दूसरी तरह की जो carps हैं उन्हें कहेंगे मेजर exotic carps. तो जो exotic carps हैं, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये हमारे देश की नेटिव carps नहीं है, इनको किसी दूसरे देश से लाके हमारे इंडियन वाटर्स में इनको इंट्रोड्यूस किया गया है। तो इसमें खास तौर पे तीन फिशेज हैं जिसको यहाँ पे बहुतायत में कल्चर किया जाता है, जैसे Hypothalmichthys molitrix, इसको कॉमनली सिल्वर carp भी कहा जाता है। दूसरी जो फिश है उसे कहते हैं टीनोफेरेंगोडॉन आइडेला, जिसे grass carp भी कहते हैं। और तीसरी जो फिश है उसे कहते हैं Cyprinus carpio, या इसको कॉमनली common carp भी कहा जाता है, या इसे जर्मन carp भी कहा जाता है। तो ये जो फिशेस हैं, जो carps हैं, चाहे वो major indigenous carp है या मेजर exotic carps हैं, तो इनका प्रोडक्शन हाई होने का मतलब है कि इनको कंपोजिट फिश कल्चर के जरिए, यानी कि इनको अलग अलग रेशियो में एक साथ पाल के जो इनका प्रोडक्शन लिया जा रहा है, जो इनका यील्ड है वो बहुत ही ज़्यादा है, यानी कि जो इनका उत्पादन है वो बहुत ही ज़्यादा है। इस वजह से इनको matsya utpadan के लिए इनको प्रेफर किया जा रहा है। अब फ्रेंड्स सवाल ये उठता है कि जो carp farming है वो लाभदायक कैसे है? तो इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न है इनको एक साथ, जैसे आपने सोचा होगा कि किसी अगर हम पॉन्ड में अगर हम फ़िश को कल्चर करेंगे तो हम एक ही तरह की जैसे फ़िश कल्चर कर सकते हैं, ऐसा हम बेसिकली ऐसा सोचते हैं। लेकिन carp farming के दौरान हम एक साथ में तीन तरह की फिशेस या चार तरह की फिशेस, तरह की से मतलब है कि वैरायटी या स्पीशीज़, ठीक है, तो इतनी स्पीशीज़ हम इसको एक साथ एक पॉन्ड में हम इनको कल्चर कर सकते हैं, पाल सकते हैं और इनसे यील्ड बहुत हाई यील्ड ले सकते हैं, यानी कि जो उत्पादन रहेगा उसकी वजह से बहुत ज़्यादा रहेगा। तो क्योंकि इनको एक साथ में हम पाल सकते हैं, जैसे तीन तरह की फिशेस पाल सकते हैं, चार तरह की फिशेस पाल सकते हैं, पांच तरह की पाल सकते हैं, छः तरह की या सात तरह की, ठीक है। तो जैसे तीन तरह की फिशेस में हम तीन स्पीशीज़ कतला, rohu और mrigal को हम ले सकते हैं। तो तीनों को एक साथ में हम पाल के, क्योंकि इनका फीडिंग हैबिट है, एक अगर सरफेस फीडर है तो एक बॉटम फीडर है और या फिर एक बिल्कुल कॉलम फीडर है। तो इस तरह से इनका अलग-अलग जगह पे रह करके अपना खाना ढूंढना और उसी जगह पे बने रहना लगभग, तो इसकी वजह से ये एक दूसरे के हैबिटेट को डिस्टर्ब नहीं करती हैं, जिसकी वजह से इनको आसानी से एक साथ में पाला जा सकता है। इसी तरह की जो चार तरह की फिशेज हैं उसमें grass carp, silver carp, scale carp और mirror carp, इनका रेशियो जैसे पाँच, तीन, आठ और दो के रेशियो में इनको पाल सकते हैं एक साथ में। इसी तरह की अगर पांच तरह की फिशेस लेते हैं, जैसे grass carp है, सिल्वर carp है, rohu है, स्केल carp है और mirror carp, इनको एक साथ में पाल सकते हैं। पाँच रेशियो, तीन रेशियो, छः रेशियो, आठ रेशियो और दो के रेशियो में इनको एक साथ में पाला जा सकता है। तो इस तरह से ज़्यादा उत्पादन लिया जा सकता है मत्स्य का। और इसके अलावा जो छह तरह की फिशेज हैं उसमें जैसे grass carp है, सिल्वर carp है, कतला, rohu, स्केल carp और साथ ही mirror carp को एक साथ में पाँच रेशियो, तीन रेशियो, तीन रेशियो, छः रेशियो, आठ रेशियो, दो, इस रेशियो में इनको पाला जा सकता है। इसी तरह से सात तरह की जो मैं कह रही हूँ उसमें grass carp है, सिल्वर carp है, कतला, rohu, scale carp, mirror carp और तिलापिया, इनको एक साथ में अलग अलग रेशियो में जैसे पाँच रेशियो, तीन रेशियो, तीन रेशियो, छः, आठ रेशियो, दो रेशियो और तीन के रेशियो में इनको एक साथ में पाल करके, क्योंकि इनका फीडिंग हैबिट अलग अलग होता है, इस वजह से इनको पाला जा सकता है, जिससे कि matsya utpadan अपने एक ही पॉन्ड में, एक ही या आप कह सकते हैं कि मत्स्य फार्म में आप बहुत ही बड़ा उत्पादन कर सकते हैं अलग अलग वैरायटी की फिशेस को उनका उत्पादन करके। तो इस तरह से इनका हाई यील्ड होने की वजह से जो carp farming है वो बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है और ख़ास तौर पे Indian Major carps को लोग पालना इनको पसंद करते हैं और फार्म फिशेस के फॉर्म में इनको मोस्टली इन्हीं को प्रेफर करते हैं, क्योंकि इनका जो ग्रोथ रेट है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है और लोग इनको इनका नाम ले लेके ख़रीदते हैं, जिसकी वजह से कि भाई हमें labeo या हमें rohu खानी है तो rohu fish दीजिए या हमें सिराइना दीजिए, तो इस तरह से लोग इनको पहचानते भी हैं। तो मार्केट भी है इनका, जिसकी वजह से लोग आईएमसी ग्रुप की जो फिशेज़ हैं इनको ज़्यादा एक साथ में पालना पसंद करते हैं। इसके अलावा जो हमारे इंडिजीनस carps हैं, इसके अलावा exotic carps हैं, वो भी हमारे, क्योंकि चाहे वो बाहर से मंगाई गई हैं लेकिन अब वो भी हमारे इंडियन वाटर्स में उन्होंने इसको अडॉप्ट कर लिया है और अभी हमारे थ्रू आउट इंडिया में लगभग ये फिशेस भी मिलती हैं, तो इनको भी पाल करके लोग इनसे फ़ायदा उठा रहे हैं। तो इस वजह से carp farming बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। सो फ्रेंड्स, अब तो आप लोगों का पेशेंस भी जवाब दे गया होगा कि ये आखिर carp fish किस तरह की दिखती है, ये होती कैसी है। तो चलिए अब उसे देख भी लेते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहले जो फिश ली है वो मैंने ली है labeo rohita, जिसको कि हम कॉमनली rohu के नाम से जानते हैं। और फ्रेंड जो ये डायग्राम है ये मैंने खुद ही ड्रॉ किया हुआ है, तो आशा करती हूँ कि आपको ये पसंद आएगा। और जो ख़ास जो इन carps की जो बात है, जब हम इन्हें देखते हैं और जो इनका कॉमन फीचर है इन फिश का वो ये है कि आप हर एक carp के अंदर आप ये देखेंगे, जो इसका सपोज जो इसका विन सॉरी फिन जो है ये ले लेते हैं पहले, तो फिन इनमें एक डॉर्सल फिन रहेगा, इसके साथ ही बाइफर्केटेड इनका कॉडल फिन रहता है। कॉडल पिडंकल यानी कि जो इनका एनल फिन है उससे जहाँ से इनका जो कॉडल फिन स्टार्ट हो रहा है उस तरह का जो वहाँ तक का जो रीजन है वो काफ़ी पतला और बड़ा रहेगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि जो carps हैं इनमें फ्लैश बहुत ज़्यादा रहता है और इस वजह से इनको पाला जाता है, इसी वजह से लोग इनको पसंद करते हैं क्योंकि हर पार्ट में आपको इनके फ्लैश मिलेगा इस वजह से। और तो हम बात कर रहे थे फिन्स की, तो मैंने कहा कि इनमें एक डोर्सल फिन रहेगा, बाइफर्केटेड कॉडल फिन। साथ ही अगर आप इसके पेक्टोरल रीजन में जाते हैं तो वहाँ पे आपको एक पेक्टोरल फिन दिखता है और वेंट्रल साइड में एक वेंट्रल फिन रहेगा और लास्टली इनमें एनल फिन रहेगा, ठीक है। और जैसा कि आप labeo rohita के केस में देख रहे हैं कि इसकी पूरी बॉडी एक्सेप्ट इसका जो हेड वाला जो रीजन है, सर वाला जो हिस्सा है, वहाँ को छोड़ के बाकी पूरी बॉडी में इसकी बॉडी स्केल से कवर रहेगी, ठीक है। और इसमें लेटरल लाइन भी बिल्कुल साफ दिखता है। और जो इनका माउथ है उसमें काफ़ी मॉडिफिकेशन होता है। वो मॉडिफिकेशन इस वजह से क्योंकि इनका जो फीडिंग हैबिट है वो अलग-अलग तरह का है, ये अलग-अलग फूड प्रेफर करती हैं, तो इस वजह से इनके माउथ में थोड़ी मॉडिफिकेशंस रहते हैं। तो इस तरह की ये फिश होती है। दूसरी कैटेगरी की जो हमारी Indian Major Carp है वो है कतला कतला। तो यहाँ पे आप उसका फिगर देख सकते हैं। और तो फ्रेंड आप देखिए जो इसका हेड रीजन है वहाँ पे इसका माउथ दिखाई दे रहा है। तो मैंने जैसे कहा कि इनका फीडिंग हैबिट है और जो फूड लेने का जो इनका तरीका है और प्लस इनका जो हैबिटेट है या जहाँ पे ये मिलती हैं वो रीज़न अलग-अलग होने की वजह से इनके माउथ में काफ़ी मॉडिफिकेशन आपको दिखेगा, ठीक है। तो कुछ जैसे ऊपर से सड़ी गली चीज़ें जो नीचे गिर रही हैं, नीचे आ, अपने बॉटम में रह के वो उस फूड को खा रही हैं, तो उस तरह से उनका जो लोअर लिप रहेगा वो कुछ बाहर की तरह निकला हुआ रहेगा, ठीक है, जैसा कि आपको इस फिश में भी आपको दिखाई दे रहा है। और आई कुछ में छोटी होंगी तो कुछ में बड़ी होंगी, इस तरह की ये फिशेस हैं। और पूरी बॉडी इनकी जो है स्केल से कवर रहेगी, सिर्फ इनके हेड रीजन को छोड़ के, और साथ ही में अपर कुलम भी रहेगा। और फिन के केस में मैंने आपको बताया कि इसमें एक डॉर्सल फिन देखिए आपको इसमें भी दिखाई दे रहा है, बाइफर्केटेड, इसी तरह का कॉडल फिन आपको हर फिश, फिश में दिखाई देगा, जिसे कि हम carp कह रहे हैं। और देखिए इसमें भी कॉडल पेडंकल वाला हिस्सा है, यानी कि जो टेल रीजन है वहाँ पे सीधे टेल ना होके उसमें भी आ-, आपको काफ़ी फ्लैश आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये जो फ्लैश है ये मैंने जैसे कहा कि क्योंकि इस वजह से ये इनमें फ्लैश ज़्यादा होने की वजह से ये ज़्यादा पाली जा रही हैं, क्योंकि अगर जब तक फ्लैश ज़्यादा नहीं होगा तब तक उसका उस फिश को खाने का कुछ आनंद ही नहीं आता है, तो इस वजह से उसको बेचने का भी फ़ायदा नहीं, क्योंकि वेट भी उसका ज़्यादा नहीं रहेगा। तो इस तरह से इसमें भी डॉर्सल फिन है, कॉडल फिन है, इसके साथ ही पेक्टोरल फिन है, वेंट्रल फिन है वेंट्रल साइड, और एनल फिन है एनल रीजन में। उसके अलावा आपको इसकी बॉडी भी काफ़ी बड़े बड़े स्केल से घिरी हुई, ढकी हुई आपको दिखाई दे रही है। और साथ ही इसमें जो लेटरल लाइन है वो भी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है, आसानी से आप उसको देख सकते हैं। फ्रेंड्स, cirrhinus mrigala जिसे कि कॉमनली mrigal भी कहा जाता है, ये हमारी आईएमसी ग्रुप की तीसरी Indian Major Carp है। तो आप देख सकते हैं कि इसकी बॉडी भी एक तरह से स्ट्रीमलाइंड है और इसमें भी उतनी ही तरह के फिन्स मिल रहे हैं जितने अभी तक की आपने carps में देखा था। डोर्सल फिन और इसके बाद आपने pectoral fin, ventral side ventral fin, anal fin और जो इसका कॉडल फिन है वो फोक्ड आपको दिखाई दे रहा है। और साथ ही इसकी जो आईज़ हैं वो काफ़ी बड़ी होती हैं इसमें और साथ ही इसमें बार्बल्स भी मिलते हैं और पूरी बॉडी इनकी स्केल्स से ढकी हुई रहेगी। इसमें बेसिकली साइक्लोइड स्केल मिलते हैं। सो फ्रेंड, ये खास बात है carps की क्योंकि ये फ्रेश वाटर aquaculture के अंदर कल्चर की जाती हैं, यानी कि मीठे पानी की ये फिशेज होती हैं, तो इस वजह से इन सभी फिशेज में आपको स्केल्स दिखाई देंगी। चलिए अब कुछ exotic carps भी देख लें। तो उसमें जो सबसे पहले फिश जो मैंने ली है वो है Cyprinus carpio, आप उसको देख सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए कितनी सुंदर सी फिश है। इसमें भी आपको उतनी ही तरह के फिन्स दिखाई दे रहे हैं जैसा कि आपने अभी तक की carps में देखा था, लेकिन इसमें आपको थोड़ा सा वेरिएशन इसके डोर्सल फिन में दिखाई दे रहा है। इसका जो डोर्सल फिन है जहाँ से बनना स्टार्ट हुआ है उस रीजन में इसके जो फिन रेज हैं वो काफ़ी बड़े हैं, जबकि पीछे की ओर जहाँ पे कि ये कॉडल फिन की ओर को बढ़ रहा है उधर की ओर आपको ये छोटे दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह और ये काफ़ी लंबा भी है, तो ये इसका एक वेरिएशन है। और साथ ही इसमें भी आप बाइफर्केटेड इसका कॉडल फिन देख रहे हैं, साथ ही पेक्टोरल फिन भी है इसमें, वेंट्रल फिन है वेंट्रल साइड में, इसी तरह से एनल फिन है। और पूरी बॉडी इसकी भी बड़े बड़े स्केल से घिरी हुई है। और इसमें भी आप जो लेटरल लाइन है वो आप आसानी से पहचान सकते हैं, अगर आप इसमें पहचान सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें अभी लिखा नहीं है, तो आप इसमें गौर से देखिए, इसकी भी आपको लेटरल लाइन अच्छे से आपको दिखाई देगी। और जब इसका माउथ देखते हैं तो इसमें देखिए इसकी जो आई है वो थोड़ी छोटी है और माउथ भी थोड़ा सा इसमें चेंज आपको दिखाई दे रहा है जो दूसरी carps हैं उनसे। Hypothalmichthys molitrix, जिसे कि हम कॉमनली सिल्वर carp भी कहते हैं, ये भी एक तरह के exotic carp है। और इसका नाम जो मैंने कॉमन नेम कहा सिल्वर carp, तो आप समझ सकते हैं कि इसका नाम सिल्वर carp क्यों रखा गया है, क्योंकि जो इसके स्केल्स हैं उनका कलर कुछ सिल्वर ही है, ठीक है। तो इस वजह से इसका नाम है सिल्वर carp. और इसमें भी आप उतनी ही तरह के फिन्स देख रहे हैं जैसे अभी तक के carps में आपने देखा था, dorsal fin, caudal fin, pectoral fin, ventral fin and anal fin, ठीक है। और इसके माउथ में भी देखिए आप, जो इसका लोअर जो है वो स्लाइटली बाहर की ओर को निकला हुआ है अपर जॉ की कंपैरिजन में। और जो आंखें हैं इसकी वो भी कुछ खास हैं इसकी, आप देखिए बिल्कुल वो अपने जो डोर्सल साइड है उस ओर ना होकर के नीचे की ओर को झुकी हुई है, वेंट्रल साइड की ओर, ठीक है। तो ये जो पूरी फिश है जिसे कि हम सिल्वर carp कह रहे हैं, ये भी exotic carp है।
यहाँ पे आपको grass carp का आपको फिगर दिखाया गया है, जिसे कि जूलॉजिकल नेम जिसका टीनोफेरेंगडॉन आइडेला है। तो ये भी एक Exotic fish है। आप देखिए ये कितनी सुंदर सी फिश है और जो इसकी बॉडी है वो स्लाइटली कंप्रेस्ड है और पूरी बॉडी इसकी स्ट्रीमलाइंड है, देखिए। और साथ ही इसमें भी उतनी ही तरह के फिन्स मिलते हैं जितनी अभी तक की जो carps हैं उनमें आपने देखा था, dorsal fin, pectoral fin, ventral fin, anal fin and caudal fin. और साथ ही जो इसका माउथ रीजन है आप देखिए वो बहुत ही ज़्यादा पॉइंटेड है और आंखें इसमें बहुत छोटी-छोटी हैं। साथ ही इसमें भी अपरकुलम है और पूरी इसकी बॉडी बड़े-बड़े स्केल से घिरी हुई है। चलिए अब थोड़ा मेजर carps के स्वभाव को भी समझ लें कि जिस वजह से इनको पालना बहुत आसान है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कतला कतला, जिसे कि कॉमनली कतला कहा जाता है। तो फ्रेंड जो कतला कतला फिश है ये मोस्टली जो लेक्स हैं जिसको कि आप ताल कहते हैं उनमें मिलती हैं। साथ ही जो पॉन्ड्स हैं, इसके अलावा नदियों में, इसके अलावा रिजर्वायर्स में ये मिलने वाली फिशेस हैं। इनका जब हम ब्रीडिंग बिहेवियर देखते हैं तो ये जो रनिंग वाटर है यानी कि जो बहता हुआ पानी है नदियों का, उसमें ये ब्रीड करती हैं। और मोस्टली जो इनके नेचुरल हैबिटेट से जो सीड्स हैं वो मानसून सीजन में आप आसानी से कलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि मई से लेके अगस्त तक इसके सीड्स आसानी से इनके हैबिटेट से या इनके ब्रीडिंग ग्राउंड से कलेक्ट किए जा सकते हैं। और इंड्यूस ब्रीडिंग इन फिशेस में अब बहुत ही ज़्यादा आसान है क्योंकि नेचुरल हैबिटेट से सीड कलेक्ट करने का मतलब है कि उसमें दूसरी भी फिशेस का सीड उसमें मिल जाना और वो आपके पूरे कल्चर को ख़राब कर सकता है। तो जो इंड्यूस ब्रीडिंग टेक्निक है आज के दौर की, इसकी हेल्प से इन फिशेस को आप फार्म में ही इनको आसानी से ब्रीड कराया जाता है, जिससे कि आपको प्योर सीड्स अवेलेबल होते हैं। इसके अलावा इन्हें जो कंपोजिट फिश है यानी कि एक साथ में कई सारी फिशेस को कल्चर करने के लिए उनमें ये फिशेस फिट बैठती हैं क्योंकि ये सरफेस फीडर है। तो आप इनको कॉलम फीडर और बॉटम फीडर जो फिशेज हैं उनके साथ में इनको आसानी से कल्चर कर सकते हैं। इसके अलावा जो इनका ओमनीवोरस नेचर है यानी कि ये प्लांट्स भी खा सकती हैं और साथ ही ये एनिमल्स पे भी फीड करती हैं, तो इस तरह से ओमनीवोरस है, इसलिए भी इनको पालना आसान है। इसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है इन फिशेस के बारे में वो ये है कि इनका जो ग्रोइंग रेट है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट होता है और ये बहुत कम टाइम में ये बहुत अच्छा खासा वेट गेन कर लेती हैं या अपना साइज़ मैक्सिमम साइज़ ये अटेंड कर लेती हैं। जैसे अभी तक 63 केजी की फ़िश इनमें रिपोर्ट की गई है। और जो पॉली प्रोडक्शन के ज़रिए, पॉलीकल्चर प्रोडक्शन के ज़रिए जो इनका प्रोडक्शन है, अकेले 60% प्रोडक्शन इन फिशेस का होता है पॉलीकल्चर सिस्टम में। इसके अलावा जो इनकी फिकंडिटी है यानी कि जो एग्स ले करने की जो इनकी तादाद है, फीमेल एक साथ में चौबीस हज़ार से लेके बयालीस हज़ार तक के एग वो दे सकती है। तो इसलिए ये फ़िश बहुत ही अच्छी है carp कल्चर के लिए।
यहाँ पे आपको कतला कतला फ़िश दिखाई गई है, तो आप देख सकते हैं कि जो ये फ़िश है इसका हेड रीजन आपको काफ़ी बड़ा दिख रहा है और जो इसकी बॉडी है वो कुछ अंदर को धसी हुई सी रहती है और जो इसका लोअर जॉ है वो बाहर की ओर को निकला हुआ है और इसका कलर, जो बॉडी का कलर है वो ब्लैक रहता है और इसके साथ ही जो इसके फिन्स हैं और जो इसकी टेल है वो डस्की ग्रे कलर की होती है, जबकि जो इसकी बैली है जो नीचे की ओर का वेंट्रल साइड है वो सिल्वरी वाइट होता है। अगली जो Indian Major Carp है वो है labeo rohita, जिसे हम कॉमनली rohu कहते हैं। फ्रेंड, rohu को आसाम में रोहिती कहा जाता है और ये मोस्टली नॉर्थ इंडिया में, उड़ीसा में और बंगाल में पाई जाती है फिश और शाकाहारी फिश है। और पानी में जहाँ पे आपने इसको पाला है पॉन्ड में, उसके ये मिड में रहने वाली जो है फिश है, क्योंकि ये मिड में रह के फीड करती है। और इसका जो मोस्टली जो फीड है या फूड है वो वेजिटेबल डिब्रीज है या पानी में घुला हुआ डिकम्पोज्ड मटेरियल इसके अडल्ट या फिर इसके फिंगरलिंग ये खाते हैं। और ये फिश सेक्सुअली मैच्योर होते होते लगभग एक साल का टाइम लगता है इनको सेक्सुअली मैच्योर होने में। और इनकी एग ले करने की जो तादाद है वो बहुत ही ज़्यादा हाई है, जैसे 1.5 से लेके 2 लाख पर बॉडी वेट तक, पर ग्राम बॉडी वेट तक ये एग ले करती हैं। और इंड्यूस ब्रीडिंग इन फिशेज में बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल है, यानी कि आप इनको अपने फार्म में इनको आसानी से इंड्यूस ब्रीडिंग के ज़रिए इनको जो पिट्यूटरी हार्मोन के इंजेक्शन्स दे करके आप आसानी से इनको फार्म में इनको ब्रीड करा सकते हैं। और इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से labeo rohita और labeo कालवासु ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल फिशेस होती हैं। यहाँ पे आपको labeo rohita का आपको फिगर दिखाया गया है, तो आप देख सकते हैं जो ये फिश है इसकी बॉडी काफ़ी लंबी सी रहती है और ऊपर की ओर से जहाँ पे इसका डोर्सल फिन है उस वाली एरिया में आप देखेंगे तो उस ओर से ये उभरी हुई रहती है इसकी जो इसका बॉडी है। और ऊपर से इसकी बॉडी का कलर कुछ ब्लूइश सा रहता है और जिसमें बीच बीच में आपको सिल्वरी स्ट्रिप टाइप की दिखाई देती हैं और आंखें इसकी रेड होती हैं। सबसे बड़ा इसका जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो है इसके माउथ में इसके मैक्सिलरी बार्बल्स का प्रेजेंट होना और साथ ही जो इसके लिप्स हैं वो भी स्लाइटली फ्रिंज रहते हैं, तो इस वजह से आप इसको आसानी से इसको पहचान सकते हैं। cirrhinus mrigala या जिसे कॉमनली mrigal भी कहा जाता है या इसे कई जगह पे इसे नैन भी कहा जाता है, ये तीसरी आईएमसी ग्रुप की या Indian Major Carp ग्रुप की तीसरी फिश है। और ये कॉमनली इंडिया में इसकी cirrhinus mrigala स्पीशीज़ के अलावा भी कई और स्पीशीज़ मिलती हैं, जैसे cirrhinus cirrhosa, Cirrhinus laeta, Cirrhinus reva और सिराइनस फलंगी। तो ये भी हमारी इंडिया में पाई जाती हैं। और साउथ इंडिया में aquaculture के लिए जो वहाँ के जो मत्स्य पालन वाले जो किसान हैं वो इसको बहुत ही ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं और लगभग ये हमारी इंडिया में सभी जगह ये पाई जाती है। और इसका जो एवरेज लेंथ है वो 40 सेंटीमीटर होता है और ओमनीवोरस है इसका नेचर खाने में, यानी कि प्लांट्स पे भी फीड करती हैं और साथ ही ये एनिमल्स पे भी फीड करती हैं। इसके अलावा ये जो नॉर्दर्न इंडिया है वहाँ की लेक्स और रिवर्स में ये बहुतायत में पाई जाती हैं। अगर हम इसका मैच्योरिटी का अगर एज देखते हैं तो मेल और फीमेल लगभग दो साल के उम्र में ये मैच्योर होते हैं और इनका ब्रीडिंग टाइम मानसून सीजन है और इन फिशेस पे भी जो है इंड्यूस ब्रीडिंग बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल है, यानी कि आप इनको अपने फार्म में भी इनको इंड्यूस ब्रीडिंग के थ्रू आप इनको ब्रीड करा सकते हैं। और इसका जो फीडिंग नेचर है वो है बॉटम फीडर, यानी कि पानी की तली में रहने वाली ये फिश है। इस तरह से जो ऊपर से जो भी डिब्रीज नीचे आएंगे उसको ये खाती है। यहाँ पे आपको cirrhinus mrigala का चित्र दिखाया गया है। आप देख सकते हैं कि इसकी बॉडी भी पूरी स्ट्रीमलाइंड है और जो इसके एब्डोमेन वाला जो रीजन है वहाँ पे ये थोड़ा सा गोलाकार सा है और इसका जो नोज़ वाला रीजन है या जिसे हम स्नाउट कहते हैं वो थोड़ा दबा हुआ सा रहता है और माउथ इसका काफ़ी चौड़ा है। इसके साथ ही जो इसका जो माउथ वाला जो रीजन है आप उसमें देखेंगे दो इसमें प्रोमिनेंट इसमें बार्बल्स दिखाई देते हैं, तो ये इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जिससे आप इसको पहचान सकते हैं। और साथ ही जो इसका कलर है वो कुछ कॉपरी सा रहता है और आंखें इसकी गोल्डन रहती हैं और काफ़ी बड़ी रहती हैं। चलिए अब कुछ Exotic carps के बारे में भी जान लें और उनके फीडिंग हैबिट्स के बारे में भी जान लें। तो सबसे पहले हम देखेंगे Cyprinus carpio. सो फ्रेंड, इस carp को कॉमनली इसको common carp कहा जाता है या इसे यूरोपियन carp भी कहते हैं या कई जगह इसे जर्मन carp भी कहा जाता है। और ये संसार के सबसे ज़्यादा कल्चर की जाने वाली फिश है। ठीक है, इसका मतलब है कि जो मत्स्य किसान है, matsya utpadan करने वाले किसान हैं, वो इसको पालना बहुत ही अच्छा उनको लगता है क्योंकि इसका जो यील्ड है उन्हें काफ़ी मात्रा में उनको मिलता है इस वजह से। और इसके अलावा हमारे इंडिया में, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा ये Exotic carp है, तो इंडिया में इसको चाइना से इसको लाया गया। इसका मतलब है कि चाइना की नेटिव है, वहाँ की रहने वाली है और ऊटी लेक में इसको इंट्रोड्यूस किया गया। उसके बाद 1947 में इसको पहली बार नैनीताल लेक्स जो कि कुमाऊं हिल्स में आता है उसमें इसको इंट्रोड्यूस किया गया। और ये बेसिकली जो है कोल्ड वाटर Fisheries हुआ करती थी, लेकिन अब इंडिया में इसने इंडियन वाटर को इसने अडॉप्ट कर लिया है। अब ये लगभग इंडिया में सभी जगह मिलती है। ठीक है, और ये फिश भी बहुत ही अच्छी है इंड्यूस ब्रीडिंग टेक्निक के लिए। इसका मतलब है कि आप इसको फार्म में इंड्यूस ब्रीडिंग के जरिए इसके सीड्स प्रोड्यूस कर सकते हैं, प्योर सीड्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो Cyprinus carpio के अलावा जो अब इसकी वैरायटी हमारी इंडिया में प्रेजेंट है वो है Cyprinus carpio स्पेकुलरिस, जिसे कि mirror carp कहा जाता है। इसके अलावा Cyprinus carpio कम्युनिस, जिसे कि स्केल carp कहते हैं। इसके अलावा Cyprinus carpio नूडस, जिसे कि leather carp कहा जाता है, ये भी मिलती है।
और जब हम इसका फीडिंग हैबिट देखते हैं तो ये भी ओमनीवोरस है और स्कावेंजर है, यानी कि सड़ी गली चीज़ों को खाने वाली है। इसके अलावा ये एनिमल में भी फीड कर सकती है और प्लांट्स पे भी फीड करती है। तो ये इसका फीडिंग हैबिट होने की वजह से इसको पालना बहुत ही आसान है। यहाँ पे आपको Cyprinus carpio का फिगर दिखाया गया है। तो आप देख सकते हैं जो ये फिश है इसकी बॉडी अंदर को धसी हुई सी है और जो इसका माउथ रीजन में आप देखेंगे इसका जो माउथ है वो काफ़ी बाहर की ओर को अंतिम छोर पे कह सकते हैं उस तरह से बना हुआ सा है और पूरी बॉडी में काफ़ी बड़े स्केल हैं और काफ़ी मोटे स्केल्स होते हैं। और इसके अलावा जो सबसे अलग जो इस स्पीशीज़ को करता है, जो इसका गुण है वो है इसके डोर्सल फिन का। डोर्सल फिन आप इसमें देखेंगे काफ़ी चौड़ा होता है बाकी की carps की अपेक्षा। So friend normally Cyprinus carpio जो है थर्टी से लेके सिक्सटी सेंटीमीटर तक इनकी लेंथ इतना ये ग्रो करती हैं और इनका वेट जो है ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेके फोर के जी तक इनका हो सकता है। Hypothalmichthys molitrix ये दूसरी Exotic carp है जिसका कॉमन नेम सिल्वर carp है क्योंकि इसका कलर कुछ सिल्वर ही होता है इस वजह से। तो ये इंडियन वाटर्स में फर्स्ट टाइम 1959 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया और ये नेटिव है चाइना की, यानी कि चाइना से इसको लाके हमारे इंडियन वाटर्स में इसको इंट्रोड्यूस किया गया। और फ्रेंड इसकी जो सबसे खास बात है वो है कि इसका फास्टेस्ट ग्रोइंग नेचर, यानी कि ये बहुत ही जल्दी अपना ये ग्रो कर जाती है और जितनी भी हमारी इंडिजीनस या Exotic carps हैं उसमें सबसे जल्दी ग्रो करने वाली ये फ़िश है। और उसके अलावा ये नॉन प्रेडेटरी फ़िश है, यानी कि ये दूसरी जो फिशेज़ हैं या जो दूसरे एनिमल्स हैं उन पे फीड नहीं करती है। ये मोस्टली ये फाइटोप्लैंक्टन्स पे और जू प्लैंक्टन्स पे ये फीड करती है और जू प्लैंक्टन्स में भी ये प्रोटोजोन्स को और रोटिफर्स को ये प्रेफर करती है और वेजिटेबल्स भी ये कंज्यूम करती है और इसके साथ ही एल्गल ब्लूम जो कि पानी में हो जाता है उसको भी ये आसानी से खा सकती है। और जो इसका फिकंडिटी यानी कि जो एग ले करने की जो इसका नंबर है वो पर केजी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग अप्रॉक्सीमेटली 0.8 से लेके 1 लाख तक ये एग ले करती है। और जो इसका फीडिंग नेचर है वो है ये एक सरफेस फीडर फिश है। यहाँ पे आपको Hypothalmichthys molitrix का फिगर आपको दिखाया गया है। आप देख सकते हैं कि जो ये फिश है इसकी जो बॉडी है वो नीचे की ओर से कुछ गोलाकार सी आपको दिखाई देती है। इसके अलावा जो इसका हेड रीजन है वो काफ़ी इसका बड़ा है और आंखें बहुत छोटी-छोटी सी हैं और थोड़ी नीचे की ओर को खिसकी हुई सी आपको दिखाई देंगी। इसके अलावा जो इसकी डोर्सल फिन है उसमें आठ फिन रेज होंगी, ठीक है। तो अगर आप उसे काउंट करेंगे तो वो आठ होंगी और इसमें किसी भी तरह का एडिपोज फिन नहीं होता है। साथ ही जो इसका एनल फिन है उसमें तेरह से लेके पंद्रह फिन रेज होती हैं और जो इसमें लेटरल लाइन है उसमें एट्टी थ्री से लेके वन ट्वेंटी फाइव स्केल्स होंगे जो लेटरल लाइन होगी, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। टीनोफेरंगोडॉन आइडेला, जिसे कि हम grass carp कहते हैं। सो फ्रेंड, ये भी एक Exotic carp है और इसे चाइना से इंडिया में फर्स्ट टाइम इसे 1959 में इंट्रोड्यूस किया गया और अब ये इंडिया में लगभग सभी स्टेट्स में ये मिलती है। और ये भी एक बहुत फास्टेस्ट ग्रोइंग carp है, यानी कि बहुत ही जल्दी ये ग्रो करती है और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है, इस वजह से इसे लोग पसंद करते हैं। और अगर हम इसका फीडिंग हैबिट देखें तो पानी में जो बहुत छोटे माइक्रो या सॉरी मैक्रो वेजिटेशन है उस पर ये फीड करती है। और बाकी इसका जो ब्रीडिंग हैबिट है वो दूसरी carp की तरह ही ये समर सीजन में ये ब्रीड करती है, या आप कह सकते हैं मानसून सीजन में ये ब्रीड करती है। यहाँ पर आपको टीनोफेरेंगोडॉन आइडेला का फिगर दिखाया गया है, तो आप देख सकते हैं कि इसकी बॉडी स्ट्रीमलाइंड है और जो इसका हेड रीजन अगर आप देखें तो वो कुछ दबा हुआ सा और कुछ चपटा सा दिखाई देता है और जो इसका माउथ है वो कुछ बाहर की ओर को निकला सा, मतलब अंतिम छोर पे बना हुआ दिखाई देता है और साथ ही जो लिप्स हैं वो काफ़ी पतले हैं। और अगर हम इसका जॉ देखें तो अपर जॉ काफ़ी बड़ा है लोअर जॉ की कंपैरिजन में और आँखें बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं है और मीन्स आप कह सकते हो कि मीडियम साइज इसकी आईज़ हैं, कई में इस ये कुछ छोटी-छोटी सी भी दिखाई देती हैं। और बार्बल्स के केस में इसमें बार्बल्स पूरी तरह से एब्सेंट रहते हैं। और अगर आप इसके बैली वाला रीज़न देखेंगे तो उस साइड से जो इसके बैली का कलर है वो कुछ सिल्वरी कलर दिखाई देता है और साथ ही पूरी बॉडी में इसमें बड़े-बड़े से स्केल्स दिखाई देते हैं जो कि साइक्लोइड स्केल्स होते हैं। चलिए अब उन इम्पोर्टेंट फैक्टर्स के बारे में जानें जो हमें किसी भी carp farm को बनाने के पहले सोचनी चाहिए। तो फ्रेंड, जो सबसे ज़रूरी बातें हैं जो हमें carp farm को बनाने के पहले सोचनी चाहिए, उनमें सबसे पहली बात ये है कि हमें उस carp farm का जो लेआउट है उसको तैयार कर लेना चाहिए कि वो किस तरह का बनेगा और उसमें कितनी वैरायटी के पॉन्ड्स होंगे और वो पॉन्ड्स किस तरह के बनेंगे, तो इसके बारे में हमें सोच लेना चाहिए, उसका मैप तैयार कर लेना चाहिए। उसके बाद हम उसके अंदर जो भी हम फिश कल्चर कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग कितनी तरह के पॉन्ड्स बनेंगे, ठीक है। तो दूसरा आप कह सकते हैं कि आपको चुनना चाहिए कि आप कौन सी फिश कल्चर करने वाले हैं, किस वैरायटी की, और उसको कल्चर करने के लिए उसकी Life Cycle के अकॉर्डिंग आपको किस-किस तरह के पॉन्ड्स की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। इसके बाद जो आपने फिश जो आपने कलेक्ट की है या जो भी आपने चुनी है वो बिल्कुल सही होनी चाहिए। यानी कि जिस पर्टिकुलर एरिया में, जिस इन्वायरमेंट में या जिस पर्टिकुलर एटमॉस्फेयर में आप उनको कल्चर करने वाले हैं, उस एरिया को वो फ़िश अडॉप्ट करनी चाहिए, यानी कि उसके अकॉर्डिंग वो होनी चाहिए, तभी वो जी पाएगी। इसके बाद आपको सोचना चाहिए कि जो अगर आपने पॉन्ड बना लिया है तो उसकी आप कंडीशनिंग कैसे करेंगे, यानी कि उसकी रख रखाव की क्या क्या आपके पास सुविधाएँ हैं, ये उसके बारे में सोचना होगा। उसके बाद स्टॉकिंग डेंसिटी, यानी कि आपके जो पॉन्ड्स हैं उसमें आप कितनी फिशेस स्टॉक कर सकते हैं, उसका द्रव्यमान कितना है, ये आपको उसके बारे में सोचना होगा। और साथ ही जो आपका फ़िश स्टॉक है वो कितना रहेगा, इसके बारे में भी आपके पास एक मोटा आपके पास हिसाब होना चाहिए। और साथ ही जो आपकी जो ये स्टॉक हैं वो जैसे आपके पास आए तो टाइम टू टाइम आपके पास बना रहे, उसके लिए जो फिशेस हैं उनका आप किस तरह से उनकी Life Cycle को चलाएँगे जिससे कि आपके पास में जो यील्ड है वो बार बार बनी रहे। इसके बाद जहाँ पे आप पॉन्ड बना रहे हैं उसके आसपास जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको यूज़ करते हुए किस तरह से आप अपने पॉन्ड का बेटर फर्टिलाइजेशन कर पाएँगे और कैसे उस नेचुरल रिसोर्सेज को आप फूड के फॉर्म में, फिशेस के फूड के फॉर्म में आप कैसे यूज़ कर पाते हैं, इसके बारे में आपको सोचना होगा कि उसको भी आप किस तरह से यूज़ करें जिससे कि आपका जो आर्थिक दबाव है आपके ऊपर वो कम आए, ठीक है। और इसके बाद है कि आपने अगर आपने पूरा कल्चर कर लिया है तो उसको आप कहाँ हार्वेस्ट करेंगे, उसको रखेंगे कहाँ, और उन फिशेस का आप किस तरह से उनका यूटिलाइज करेंगे उनको, ठीक है। तो ये भी सोचना होगा। और साथ ही जब आपके पास में आपका पूरा यील्ड आ गया है, आपके पास उत्पादन आ जाए, तो उसके बाद आप किस तरह से उनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करेंगे, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए बिना खराब हुए उन फिशेस को आपके पास ट्रांसपोर्टेशन का भी वो होना चाहिए जिससे कि आप उन्हें ले जा पाएँ। और साथ ही उनको ले जाते हुए किस तरह से आप उनको प्रिजर्व करेंगे, प्रिजर्व करने के लिए भी आपके पास कुछ ना कुछ आपके पास होना चाहिए जिससे कि आसानी से प्रिजर्व करते हुए आप उसको उसके प्रेजेंट फॉर्म में उसको उनके मार्केट तक पहुँचा पाएँ। तो ये सारी बातें किसी भी carp farm को बनाने के पहले किसी भी मत्स्य उत्पादन करने वाले किसान को सोचनी चाहिए ताकि जो उसका उत्पादन है वो बर्बाद ना हो और उसको बहुत ही अच्छा उस उत्पादन से फ़ायदा मिल पाए। चलिए अब देखें कि अगर हमने अपना फार्म बनाने का सोच ही लिया है तो वो हम कैसे बनाएँगे और किस तरह की जगह पे बनाएँगे और उसके लिए हमें किन बातों का ध्यान में रखना चाहिए। तो सबसे पहले ज़रूरी बात है किसी भी फार्म को बनाने के लिए वो ये है फ्रेंड्स जगह का चुनाव, यानी कि सिलेक्शन ऑफ साइट। तो हम जिस जगह को हम अपना फार्म बनाने के लिए चुन रहे हैं उसके लिए हमें तीन खास बातों का ध्यान में रखना चाहिए अपने। सबसे पहला है टोपोग्राफी। टोपोग्राफी यानी कि उस जगह का शेप कैसा है, उस लैंड का शेप कैसा है, ठीक है। अगर वो लैंड थोड़ी सी अंदर गहरी दबी हुई सी है तो वो बहुत ही अच्छी मानी जाती है इस तरह की एरिया किसी भी फार्म को बनाने के लिए। और साथ ही अगर उसमें तीन ओर से वो ऊंचा है, एक ओर से थोड़ी नीचा है, तो उस तरह की जो लैंड है उसको अच्छा माना जाता है किसी भी तरह के फार्म को बनाने के लिए, ठीक है। तो क्योंकि अगर वो इस तरह का रहेगा तो उसको अगर आपने कभी खाली करना है इस तरह के पॉन्ड को, तो उसमें से आप आसानी से उसको पानी निकाल सकते हैं और आसानी से वो आप उसको वैकेंट करके उसका साफ सफाई आप आसानी से उसकी कर सकते हैं। तो इसलिए हमेशा सबसे पहली बात जो ध्यान में रखनी है जगह के चुनाव में, उस जगह की टोपोग्राफी कैसी है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा स्लोप वाली एरिया में नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि अगर कभी बहुत बारिश आएगी या उसमें ज़्यादा पानी होगा तो उससे क्या होगा कि जो फिशेज हैं उस एरिया में, उस फार्म में, वो बह जाएंगी। तो इसलिए इस तरह की एरिया को आपने नहीं चुनना है, तो ध्यान में उसकी टोपोग्राफी रखनी है। और उसके बाद दूसरा जो सबसे ज़रूरी बात है वो है सॉइल, यानी कि मिट्टी, कि उस जगह की मिट्टी कैसी है। तो मिट्टी के लिए जो सबसे ज़रूरी बात है वो ये है कि उस मिट्टी में पानी को जकड़ के रखने की गुण होना चाहिए। तो अगर उस मिट्टी में पानी को जकड़ के रखने का गुण है तो वो जगह बहुत ही अच्छी होती है किसी भी fish farm को बनाने के लिए, ठीक है। तो इसके लिए जो क्ले सॉइल है उसको बहुत ही अच्छा माना गया है। साथ ही वो मिट्टी बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिटिव होनी चाहिए, यानी कि उसमें जो न्यूट्रिशन वैल्यू है उस मिट्टी का वो बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, ताकि उसमें जो भी आपके जो फाइटोप्लैंक्टन्स हैं वो आसानी से ग्रो कर सके, इस तरह की वो मिट्टी होनी चाहिए। इसके अलावा जो उसका पीएच है वो 7.2 से लेके 9.0 यानी कि कुछ एल्कलाइन होना चाहिए, तो ये उसका पीएच है। और इसके अलावा जो सबसे ज़रूरी बात जो है वो ये है कि मिट्टी की जो गहराई है किसी भी पॉन्ड में वो 1.5 मीटर के लगभग होनी चाहिए। तो ये ज़रूरी जो दूसरी बात है सिलेक्शन ऑफ साइट में, वो आप ध्यान में देंगे। इसके बाद जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है उस पर्टिकुलर साइट को चुनने के लिए वो है वाटर सप्लाई। सो फ्रेंड, किसी भी fish farm को चलाने के लिए आपको लगातार साफ पानी की ज़रूरत होगी, ठीक है। तो और पानी हमेशा लगातार आता रहे, ऐसे पानी की आपको लगातार ज़रूरत होगी ताकि आपका जो fish farm है, जो आपका कल्चर है वो बर्बाद ना हो और पूरे फार्म को आसानी से पानी मिलता रहे। तो हमेशा ऐसी जगह चुनी जाती है जहाँ से कि आपको आसानी से पानी मिल पाए। तो इनमें जैसे कई बार फार्म्स जो हैं लेक में, लेक के किनारे बनाए जाते हैं या रिजर्वायर के किनारे बनाए जाते हैं या स्प्रिंग का पानी उनके लिए यूज़ किया जाता है या कैनाल्स का, या जो भी जो पानी बह के आ रहा है उसको, बारिश का पानी चाहे बह के आ रहा है उसको आप किस तरह से कहीं पे आप रोक लें और इस तरह से उसे लगातार आप पानी की सप्लाई आपकी बनी रहे। इसके अलावा कुएँ भी हो सकते हैं लगातार पानी की सप्लाई के लिए। तो इस तरह से ये तीन बातें हैं जब आप किसी भी फार्म को बनाते हैं उसके लिए आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। तो ये था जगह का चुनाव। चलिए अब सिलेक्शन ऑफ साइट के बाद हम देखें कि किसी भी fish farm के अंदर कितनी तरह के पॉन्ड्स होते हैं और किस तरह से उसमें carp farming की जाती है। तो थोड़ा सा हम उसका भी आइडिया लेंगे। तो फ्रेंड, जो सबसे पहले किसी भी fish farm में जो पॉन्ड बनाया जाता है वो होता है हेड पॉन्ड। और ये हेड पॉन्ड सबसे बड़ा पॉन्ड है fish farm का, और ये हमेशा ऐसी जगह पे बनाया जाएगा जहाँ से कि इसमें लगातार पानी की सप्लाई होती रहे। ठीक है, तो दैट मीन्स कि जहाँ पे रिवर्स हैं या जहाँ पे कैनाल्स हैं या जहाँ से भी इसको पानी की लगातार सप्लाई होती रहे, ऐसी जगह में इस पॉन्ड को बनाया जाता है। और ये पॉन्ड जो है पूरे fish farm का सबसे बड़ा पॉन्ड होता है और इसी से पूरे fish farm को और जो दूसरे वहाँ पे पॉन्ड हैं उनको पानी की सप्लाई इसी से लगातार उन्हें बनी रहती है। तो इसे कहते हैं हेड पॉन्ड या आप इसे कहते हैं वाटर सप्लाइंग टैंक। यहाँ पे आपको एक fish farm का लेआउट दिखाया गया है या आप कह सकते हैं उसका इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरह का होना चाहिए वो दिखाया गया है। तो आप देख सकते हैं कि जो इसका सेंटर है उसमें एक सबसे बड़ा पॉन्ड है जिसे हम कहते हैं हेड पॉन्ड, और ये वही पॉन्ड है जो जहाँ पे लगातार पानी की सप्लाई बनी रहती है और ऐसी जगह पे ये बनाया जाता है जहाँ से इसमें पानी की सप्लाई बनी रहे। तो ये जैसा कि मैंने कहा ये नदियों के पास में हो सकता है या ये किसी कुएँ के पास में हो सकता है या किसी भी ऐसी एरिया के पास में जहाँ से कि इसमें लगातार पानी की सप्लाई बनी रहे, तो वहाँ पे ये बनाया जाता है। और यही वो पॉन्ड है जिससे पूरे fish farm को पानी की सप्लाई लगातार बनी रहती है। हेड पॉन्ड के अलावा fish farm में और भी कई तरह के पॉन्ड होते हैं। जैसे आप ए में देखिए आपको ब्रीडिंग पॉन्ड्स दिखाई दे रहे हैं जिसमें कि जो फिशेज हैं उनको ब्रीडिंग के लिए यहाँ पे छोड़ा जाता है। और बी में आपको हैचिंग पिट्स दिखाई दे रहे हैं जिससे कि हैचिंग पॉन्ड्स भी कहा जाता है। सो फ्रेंड, ये दोनों ही पॉन्ड ऐसी जगह पे होंगे जहाँ से कि इनमें पानी की लगातार सप्लाई बनी रहे, तो इसे हम कहेंगे ब्रीडिंग पॉन्ड ए को और बी को कहेंगे हैचिंग पॉन्ड या हैचिंग पिट्स। इनके अलावा नर्सरी पॉन्ड्स होंगे fish farm में, और डी में देखिए रेयरिंग पॉन्ड है, और ई में आपको स्टॉकिंग पॉन्ड दिखाई दे रहे हैं, और एफ में मार्केटिंग पॉन्ड। इनके अलावा एक fish farm में क्वारंटीन पॉन्ड भी होता है जिसमें कि जो बीमार फिशेज हैं उनको इलाज के लिए उन पॉन्ड में छोड़ा जाता है और उनमें उनका इलाज किया जाता है। तो इस तरह से कई तरह के पॉन्ड किसी भी fish farm में होते हैं और इनके बारे में डिटेल में हम अगले सेगमेंट में जानेंगे।
सो फ्रेंड, जो ब्रीडिंग पॉन्ड्स हैं वो हमेशा ब्रीडिंग के पर्पज़ से बनाए जाते हैं और ये हमेशा सीजनल होते हैं और इनमें जो मैच्योर फिशेज हैं उनको रखा जाता है ताकि उनकी ब्रीडिंग कराई जा सके। तो इस तरह से सीड्स को कलेक्ट करने के लिए आप सम, आप ये समझिए कि इन्हें सीड्स को कलेक्ट करने के लिए इन ब्रीडिंग पॉन्ड्स को बनाया जाता है। और कई बार जो सीड्स हैं वो सीधे इनके हैबिटेट से भी कलेक्ट किए जाते हैं, यानी कि जिन नदियों में ये मिलते हैं वहाँ से इनके हैबिटेट से सीड्स कलेक्ट किए जाते हैं, यानी कि इन, इनके अंडे वहाँ से कलेक्ट किए जाते हैं। और उन अंडों को कलेक्ट करने का मतलब है कि आप न सिर्फ अपनी मनचाही फ़िश के सीड्स कलेक्ट करें, इसके साथ ही आप दूसरे एनिमल्स के सीड्स भी आप वहाँ पे कलेक्ट कर ले रहे हैं। और हो सकता है कि आगे जाके वो पूरे के पूरे आपके carp farming को वो डिस्ट्रॉय कर दे, आपके पूरे कल्चर को ख़त्म कर दे। तो इस तरह से उस नुकसान से बचने के लिए अब जो सीड्स हैं वो डायरेक्टली किसी मान्यता प्राप्त किसी हैचरी से ये कलेक्ट किए जाते हैं ताकि आपको जो सीड्स हैं वो प्योर मिल पाए और आपका कल्चर बर्बाद ना हो। तो ये फॉर टाइम बीइंग होता है, ब्रीडिंग पॉन्ड अगर है भी तो, तो ये सीजनल रहेंगे, क्योंकि जब सीजन होगा ब्रीडिंग का तभी ये पॉन्ड इनमें पानी रहेगा, अदरवाइज ये सूखे ही आपको मिलेंगे। दूसरी तरह के जो पॉन्ड है उसे हम कहेंगे हैचिंग पिट्स और हैचिंग पॉन्ड, और इन्हें spawning पॉन्ड्स भी कहा जाता है। और इनकी जो लंबाई है वो आठ फीट लंबे, चार फीट चौड़े और दो फीट इनकी गहराई होती है। और इन्हीं में जो फिशेज हैं उनकी spawning कराई जाती है और उनसे एग्स कलेक्ट किए जाते हैं, या फिर उन एग्स को इन्हीं पॉन्ड्स में छोड़ दिया जाता है फर्टिलाइजेशन के लिए, ताकि उनका फर्टिलाइजेशन हो सके और उनसे फ्राइज निकले तो आप उनको फिर नेक्स्ट अपने पॉन्ड में उनको ट्रांसफ़र कर पाएँ। तो इस तरह से spawning के लिए या हैचिंग के लिए इन पॉन्ड्स में हमेशा हैचिंग हापा का इस्तेमाल किया जाता है। और जो ये हापा है इनमें दो लेयर कपड़ों की होती है, तो अंदर वाला जो उसका टैंक है उसमें जो मॉस्किटो नेट होता है उसका वो बना होता है, और उसके बाहर से एक और लेयर होती है जिसमें किसी भी तरह के छेद नहीं होते हैं, उस तरह का रहता है वो कपड़ा। तो उसके बाहर से एक और लेयर उस कपड़े की होती है और इसके अंदर जो फिशेज जो आगे जाके जिनसे एग्स मिलेंगे उन फिशेज को इसमें रखा जाता है और उनमें spawning कराई जाती है उन फिशेस को, और उनसे प्योर एग कलेक्ट करने के लिए, प्योर एग्स लेने के लिए, ताकि जो दूसरी फिशेज हैं उनके एग्स उसमें मिक्सअप ना हो, इसलिए उनको इस कपड़े के बने हुए समझ लीजिए एक घर जैसे में इस बॉक्स में उनको रखा जाता है। और जब उनमें जब उनमें ब्रीडिंग हो जाती है, सीड्स आपको मिल जाते हैं, तो उसके बाद तब उन्हें उससे बाहर निकाला जाता है। तो इस तरह से वो उसके अंदर एक तरह से बंधी रहती हैं। और ये जो हापा है ये हमेशा ऐसी जगह में रहेंगे जहाँ पे कि ये हमेशा पानी में डूबे रहे, ठीक है। तो ये कह सकते हैं कि जो ये पॉन्ड्स हैं इनमें जो हापा यूज़ किए जाएंगे वो हमेशा पानी में डूबे रहते ताकि उसमें मॉइस्चर बना रहे और हापा की वजह से वो फिशेस बाहर ना भाग पाए।
तो ये जो हापा है इसका स्ट्रक्चर हम ये किस तरह का दिखाई देता है उसका स्ट्रक्चर हम अगले सेगमेंट में देखेंगे। यहाँ पे आपको क्लॉथ हापा दिखाया गया है या हैचिंग हापा आपको यहाँ पे दिखाया गया है। तो आप देख सकते हैं कि जो इसका अंदर वाला जो बॉक्स है वो मॉस्किटो नेट का बना हुआ है और बाहर से इसमें कोर्स क्लॉथ लगा हुआ है, एक कपड़े का एक और बॉक्स लगा हुआ है। और ये जो इसके किनारे हैं वहाँ पे आप देखेंगे कि चारों किनारे इसके बैम्बू पोल से बंधे हुए हैं और ये हमेशा पानी में डूबा हुआ रहेगा और ऐसी जगह पे रहेगा जहाँ से कि इसमें लगातार पानी आता रहे, ठीक है, धीरे धीरे पानी आता रहे, इस तरह के एरिया में ये बना हुआ रहता है। और इस बॉक्स के अंदर जो फिशेज हैं वो ब्रीड करने के लिए इसमें छोड़ी जाती हैं, यानी कि स्पॉनिंग इसमें कराई जाती है। तो उसमें एक पर्टिकुलर रेशियो में मेल और फीमेल फिशेज को जिनमें स्पॉनिंग होने वाली हो उनको इसके अंदर छोड़ा जाता है और फाइनली जो सीड्स हैं उनकी फर्टिलाइजेशन के बाद उनको हैचिंग के लिए इसमें छोड़ा जाता है। तो इस तरह से जैसा कि बॉक्स की तरह ये बना हुआ है तो इसमें से जो स्पॉन हैं, जो फिशेज हैं वो भाग नहीं पाती हैं और न ही इनमें दूसरी जो फिशेज हैं उनके एग्स इसमें मिल पाएंगे। तो इस तरह से इससे आपको प्योर सीड्स मिल पाते हैं। तो इसी वजह से जो नॉन हैचरीज हैं या जो मान्यता प्राप्त जो हैचरीज हैं या जो रिसर्च सेंटर्स हैं वहीं से जो सीड्स हैं वो कलेक्ट किए जाते हैं ताकि उनमें किसी भी तरह का मिलावट ना हो। और उनमें मिलावट होता भी नहीं है क्योंकि वहाँ पे जो इंड्यूस ब्रीडिंग है, जो आपने सुना होगा फिशेस में कराई जाती है, यानी कि ज़बरदस्ती ब्रीडिंग कराना, और उसमें जो पिट्यूटरी हार्मोन है उसके इंजेक्शन्स उन फिशेस को देके उनको स्पॉनिंग वाली स्टेज तक उनको लाया जाता है, जिससे कि आसानी से उसमें ब्रीडिंग कराई जा सके अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस तरह से इन हापा में उनको छोड़ा जाता है। फिर उनमें जब सीड्स आपको मिल जाते हैं तो उसके बाद ही उन फिशेस को इसमें से निकाला जाता है। उसके बाद उन सीड्स को इसमें कुछ दिन के लिए छोड़ा जाता है ताकि इनमें उनका हैचिंग हो सके और उनसे फ्राई निकल जाए और आसानी से, क्योंकि ये पानी के अंदर डूबा हुआ रहता है तो इसमें उनका आसानी से एयरेशन होते रहता है, जिससे कि उनमें किसी भी तरह के इन्फेक्शन के चांसेस भी नहीं होते और न ही उन सीड में किसी भी तरह का मिलावट होने के चांसेस होते हैं। सपोज अगर आप नेचुरल हैबिटेट से अगर आप सीड्स कलेक्ट करते हैं तो उसमें जैसा कि मैंने कहा कि वो आपके हो सकता है इन फ्यूचर वो आपके पूरे कल्चर को डिस्ट्रॉय कर दे, क्योंकि जब आपने सीड्स कलेक्ट करते हैं तो उसमें दूसरे फिशेज या दूसरे इंसेक्ट्स के सीड्स भी आ सकते हैं जो कि लार्वीवोरस हों। तो इस तरह से जो आपकी अपनी फिशेज हैं उनकी लार्वी को वो ख़त्म कर देंगे या खा लेंगे, जिसकी वजह से आपका पूरा जो कल्चर है वो ख़राब हो सकता है। तो इस वजह से प्योर सीड्स को लेने के लिए आप जो fish farm है वहाँ पे इस तरह के आप हापा देख सकते हैं।
हैचिंग पॉन्ड्स के बाद जो अगले पॉन्ड है उसे हम कहा जाएगा नर्सरी पॉन्ड, यानी कि हैचिंग पॉन्ड से जो फिशेस हैं तीन से पाँच दिन की जो फ्राई हैं उनको यहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता है नर्सरी पॉन्ड में और यहाँ पे वो तीस दिनों तक बनी रहती हैं। तो इस तरह से जो ये नर्सरी पॉन्ड है ये सीजनल होते हैं, क्योंकि अगर इस एज की फिशेज हैं तभी ये पॉन्ड पानी से भरे हुए दिखाई देंगे, नहीं तो ये आपको सूखे ही दिखाई देंगे किसी भी fish farm में। इनकी जो लंबाई है वो 50 फीट लंबे होते हैं और 50 फीट चौड़े और 4 फीट इनकी गहराई होती है। इसके बाद जो अगले जो पॉन्ड है उसे हम कहेंगे रेयरिंग पॉन्ड, यानी कि 30 दिन के बाद जो मंथ वाइज जो फिशेस जो बड़ी हो गई हैं उनको रेयरिंग पॉन्ड में फिर ट्रांसफ़र किया जाता है और ये भी जो है सीजनल हो सकते हैं और इनकी जो लंबाई है 90 फीट ये लंबे होंगे, 30 फीट चौड़े और 4 फीट गहरे होते हैं और इनमें एडवांस फ्राई को इनमें रखा जाता है, ठीक है। तो इनमें दो से तीन महीने तक की जो फ्राई है उनको रखा जाएगा या अलग-अलग एज की फिशेस को अलग-अलग रेयरिंग पॉन्ड में उनके फर्दर ग्रोथ के लिए इसमें रखा जाता है। तो इस तरह से इनका नंबर कई हो सकता है, जैसे किसी में दो से तीन महीने की फिशेज रखी हैं, किसी में एक साल की हैं, किसी में दो साल की हैं, तो इस तरह से इनका नंबर वेरी कर सकता है। सो फ्रेंड, जो रेयरिंग पॉन्ड है ये हमेशा जो spawning पॉन्ड है उनके पास में और नर्सरी पॉन्ड है उनके पास में ये बने हुए रहते हैं। रेयरिंग पॉन्ड के बाद जो नेक्स्ट पॉन्ड है उसे हम कहेंगे स्टॉकिंग पॉन्ड। और फ्रेंड्स ये जो स्टॉकिंग पॉन्ड्स हैं ये हेड पॉन्ड के बाद सबसे बड़े पॉन्ड हैं किसी भी fish farm की। इनकी गहराई छः फीट ये गहरे होते हैं और 300 फीट लंबे होते हैं, अट्ठासी फीट चौड़े होते हैं। इनमें ये इतने बड़े होते हैं कि इनमें आसानी से आप नेटिंग कर सकते हैं। आप ये समझ लीजिए कि नेटिंग इनमें बहुत आसान होती है। इसके अलावा जो पॉन्ड है उसमें क्वारंटीन पॉन्ड भी होंगे और साथ ही मार्केटिंग पॉन्ड भी होंगे, ठीक है। तो स्टॉकिंग पॉन्ड है, उसके बाद क्वारंटीन पॉन्ड, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि उसमें जो बीमार फिशेस हैं उनको ट्रीटमेंट के लिए रखा जाता है और मार्केटिंग पॉन्ड्स जो होंगे उनमें उन फिशेस को फाइनली रखा जाएगा जिनको आपको सेल करना है। तो इस तरह से जो fish farm है उसमें इतनी तरह के अलग-अलग तरह के पॉन्ड्स होते हैं जिनका अलग-अलग यूज़ है। सो फ्रेंड्स, अभी आपने देखा कि किस तरह से एक फार्म को बनाने के पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और किस तरह से पूरे फार्म की प्रोसेसिंग की जाती है, ये हमने देखा, और किस तरह से carp कल्चर किए जाते हैं और कितनी तरह के उसमें पॉन्ड्स होते हैं ये हमने देखा। अब हम देखते हैं कि अगर हमने एक फार्म बना लिया है तो उसका फिर हम pond management, जो उसके डिफरेंट उसमें जो पॉन्ड्स हैं, तालाब बने हुए हैं, उनका मैनेजमेंट हम किस तरह से करेंगे जिससे कि हमें अच्छा कल्चर मिलता रहे। तो इसके लिए हमें कई बातों का ध्यान रखना होता है, जैसे कंट्रोल ऑफ एक्वेटिक वेजिटेशन, यानी कि जो पानी है, पानी में उगने वाले जो पेड़ पौधे हैं उनका किस तरह से कंट्रोल करें, ठीक है। तो उसके कंट्रोल के लिए सोचना होता है ताकि जो पॉन्ड है उसका पॉन्ड बॉटम में जो आपने मिट्टी जो आपने ली हुई है उसका न्यूट्रिटिव वैल्यू बना रहे और उसका न्यूट्रिशन इस तरह से बना रहे जिससे कि आपको फिश, आपकी जो उसमें फिशेस हैं उनको फ़ायदा हो। और जो अनवांटेड जो आपकी ये वेजिटेशन है पानी में जो अपने आप से उग आए हैं उसको वहाँ पे, वहाँ से हटाने के लिए आपको उस पर काम करना होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट जो बात है जिसे ध्यान में रखना है वो है restoration and improvement of pond bottom. इसके लिए जो, जो आपका तालाब है उसको एक साल के अंदर आपको एक बार उसको ज़रूर खाली करना चाहिए और उसमें जो उसका न्यूट्रिटिव वैल्यू है उसकी मिट्टी की उसको फिर से बराबर बनाए रखने के लिए आपको उस पर काम करना होता है। तो इस पे आपको बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करना होता है जिससे कि आपका कल्चर आपको अच्छा मिल सके। इसके बाद तीसरा जो ध्यान रखा जाता है वो है लाइमिंग। लाइमिंग यानी कि टाइम टू टाइम उसमें चूने का छिड़काव। तो लाइमिंग से क्या होता है कि जो लाइमिंग का जो नेचर है वो है एंटी पैरासिटिक, यानी कि ये पैरासाइट्स को मार देता है। साथ ही उसमें अगर पानी के अंदर जो आप जिन पौधों को आप नहीं चाह रहे हो या एल्गल ब्लूम्स हैं उनको भी ये कुछ टाइम के लिए ख़त्म कर देता है और एक तरह से जो आपका पॉन्ड है, जो आपका तालाब है, उसकी फर्टिलिटी को दोबारा से रिस्टोर कर देता है, ये समझिए। तो इस तरह से टाइम टू टाइम लाइमिंग करनी होती है और साथ ही उसका पीएच भी मेंटेन रहता है और उसमें जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो भी बराबर सही बनी रहती है लाइमिंग करने से। इसके बाद है पॉन्ड का फर्टिलाइजेशन, यानी कि पॉन्ड की जो मिट्टी है या जो उसमें आप जिन प्लांट्स को आप उगाना चाह रहे हैं उनको उगने के लिए उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू उसकी बनी रहे, तो उसके लिए लगातार आपको उसमें मैन्योरिंग करनी होती है, उसमें खाद डालना होता है और उसमें आप ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक खादों का यूज़ करते हैं ताकि उसका पॉन्ड का फर्टिलाइजेशन बना रहे। इसके अलावा control of various physico chemical factors, इसके अंदर आपको टाइम टू टाइम जो पानी है उसके पीएच को चेक करने करते रहना होता है और उसमें जो पानी में जो उसकी डिज़ोल्व ऑक्सीजन है उसको भी आपको बराबर चेक करते रहना होता है कि ताकि वो ठीक बनी रहे और उसमें एयरेशन होता रहे उस पॉन्ड में, जिससे कि आपका जो कल्चर है वो आपको और अच्छा मिल पाए। इसके अलावा जो अगली बात है जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए वो है प्रिवेंशन ऑफ फिश डिजीजेस। तो इसमें आपको ध्यान में रखना है कि क्या कोई फ़िश बीमार तो नहीं है जिससे कि उसकी वो बीमारी दूसरी फिशेस को लग जाए। तो इस तरह की फिशेस को आ, कोशिश करना चाहिए कि उनको इस उस पॉन्ड से उनको हटाया जा सके। इसके बाद जो अगली बात ध्यान रखने वाली है वो control of predatory and weed fishes, ठीक है। तो ऐसी फिशेस जो प्रेडेटरी हैं यानी कि दूसरे के ऊपर डिपेंड है अपने खाने के लिए, तो उस तरह की जो वीड फिशेस हैं उनको वहाँ पे नहीं होना चाहिए, उन पे आपको ध्यान देना चाहिए।
इसके बाद जो अगली बात है ध्यान देने की वो है कंट्रोल ऑफ एक्वेटिक इंसेक्ट। तो एक्वेटिक इंसेक्ट्स को भी आपको कंट्रोल में करना चाहिए, जिससे कि आपके जो फिश के जो लार्वी हैं या ये उनके जो एग्स हैं उनको ये खाए ना। और कई बार लाइमिंग से भी आपको इन एक्वेटिक इंसेक्ट्स को ख़त्म करने में आपको हेल्प होती है। इसके बाद है आर्टिफिशियल फीडिंग। तो आपको ये भी ध्यान में रखना होगा कि अगर पॉन्ड के अंदर उसमें प्रॉपर फूड नहीं है तो आप अपनी फिशेस को ऊपर से भी उनको आर्टिफिशियल फूड दे पाएँ, जिससे कि वो अच्छी ग्रो कर पाएँ। इसके बाद जो सबसे लास्ट में आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है वो है फिशिंग और हार्वेस्टिंग, कि जहाँ पे भी आपका पॉन्ड है, एक तो वहाँ पे चोरी ना हो भाई कि आपने जो है कल्चर किया और पता चला कि आपकी फिशेज वहाँ से लगातार गायब हो रही हैं, ठीक है। तो फिशिंग पे भी आपको ध्यान में देना है कि कोई चोरी ना करे, और साथ ही अगर आपका कल्चर, आपका यील्ड, आपको उत्पादन बहुत ज़्यादा मिल गया है, मिल रहा है, तो उसकी आप प्रॉपर हार्वेस्टिंग कर पाएँ, जिससे कि आपकी जो हार्वेस्ट है वो ख़राब ना हो, ठीक है। तो उसकी प्रॉपर मार्केट भी आपको पता होनी चाहिए। तो इन सारी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपका जो carp कल्चर है वो कभी भी फेल नहीं होगा और आप उससे बहुत ही अच्छा अपनी फाइनेंशियली आप बहुत अच्छा ग्रो कर जाएंगे। तो चलिए एक बार फिर से हम fish farm को एक बार फिर से इसके लेआउट को देख लें और समझ लें। तो मैं आशा करती हूँ अब तो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि एक fish farm में कितनी तरह के पॉन्ड होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे बड़ा टैंक जो है किसी भी fish farm में वो होता है हेड पॉन्ड। और हेड पॉन्ड जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये वो पॉन्ड है जिसमें कि लगातार पानी की सप्लाई बनी रहती है और इससे जो fish farm है उसके दूसरे पॉन्ड्स को पानी की सप्लाई बनी रहती है। और इसमें खुद की पानी की सप्लाई इसलिए बनी रहती है क्योंकि ये ऐसी जगह पे बना होता है जहाँ से कि लगातार इसमें पानी आता रहे, ठीक है। तो जैसा मैंने कहा कि वो नदियाँ हो सकती हैं, ये वो रिजर्वायर हो सकते हैं, वो स्प्रिंग का पानी हो सकता है। तो इस तरह से वहाँ पे ये बना रहेगा जहाँ से पे जहाँ से कि इसमें लगातार पानी की सप्लाई बनी रहे। इसके बाद फिर हमने देखा था ब्रीडिंग पॉन्ड्स। ब्रीडिंग पॉन्ड के बारे में हमने देखा कि ये भी ऐसी जगह बने रहेंगे जहाँ पे कि लगातार धीरे धीरे पानी आता रहे, जिसमें कि फिशेस ब्रीड करने के लिए छोड़ी जाती हैं। इसके बाद फिर हमने देखा हैचिंग पिट्स, जिसको कि हमने हैचिंग पॉन्ड्स भी कहा था। तो ये पॉन्ड भी ऐसी जगह बने रहेंगे जहाँ पे कि लगातार पानी की सप्लाई बनी रहे और इनमें जो एग्स हैं उनके फर्टिलाइजेशन के लिए यहाँ पे छोड़ा जाता है और इनमें हापा भी होते हैं जिसके अंदर जो स्पॉन है उनको छोड़े जाते हैं एग्स ले करने के लिए, ठीक है। इसके बाद फिर हमने देखा था नर्सरी पॉन्ड। नर्सरी पॉन्ड में हमने देखा था कि दो से तीन दिन बड़ी जो फ्राई हैं वो यहाँ पे ट्रांसफ़र की जाती हैं और यहाँ पे उनको तीस दिनों तक रखा जाता है जिससे कि वो अच्छी ग्रो कर जाए।
इसके बाद फिर हमने देखा था रेयरिंग पॉन्ड्स। रेयरिंग पॉन्ड में हमने देखा था कि इनका नंबर वेरी कर सकता है क्योंकि इसमें अलग-अलग एज की फिशेज रखी जाती हैं, इस वजह से जैसे किसी में एक से दो महीने तक की फिशेज रखी जाएंगी और इसके बाद किसी में एक साल की हो सकती है, किसी में दो साल की, तो ये रोटेशन इनमें इन पॉन्ड में बना रहता है एक तरह से। इसके बाद फिर हमने देखा था स्टॉकिंग पॉन्ड, और स्टॉकिंग पॉन्ड के बारे में हमने देखा था कि ये सबसे बड़े पॉन्ड है वाटर सप्लाइंग टैंक के बाद, ठीक है। और इनमें आसानी से नेटिंग की जा सकती है, यानी कि अगर आप इसमें जाल फेंकेंगे तो आसानी से आप इसमें जाल फेंक सकते हैं जिससे कि आप फिशिंग कर सकें। फिर फाइनली हमने देखा था मार्केटिंग पॉन्ड, जिसमें कि उन फिशेस को रखा जाता है जिन्हें सेल करना होता है, जो अच्छी ग्रो कर जाती है, अपने फुल जो वेट है उसको वो गेन कर लेती हैं, उनको यहाँ पे रखा जाता है सेल के लिए, यानी कि बेचने के लिए। तो इसके अलावा भी मैंने आपको बताया कि क्वारंटीन पॉन्ड होते हैं जिसमें कि जो इन्फेक्टेड फिशेज हैं उनको रखा जाता है उनके इलाज के लिए। तो इस तरह से ये पूरा एक fish farm है, उसका लेआउट होता है। सो फ्रेंड, जो आज के लेक्चर का जो सारांश है या जो उसका कंक्लूजन है वो यही निकलता है कि जो Indian Major carps हैं ये सबसे ज़्यादा पाली जाने वाली फिशेज हैं, क्योंकि ये आसानी से किसी भी पॉन्ड इन्वायरमेंट को या जो आप फार्म के जरिए जैसे आप इनको कल्चर करना चाहते हैं तो उस इन्वायरमेंट को ये आसानी से अडॉप्ट कर ले रही हैं। तो इस वजह से ये जो हमारे matsya utpadan करने वाले जो हमारे किसान हैं उनकी पहली चॉइस ये बने हुए हैं। इसके अलावा exotic carps को भी बहुत ज़्यादा पाला जाता है क्योंकि इन्होंने भी अब हमारी इंडियन वाटर को, यहाँ के क्लाइमेट को इन्होंने अडॉप्ट कर लिया है। इसी वजह से आज ये हमारी इंडिया में हर जगह ये मिलने वाली फिशेज हैं और aquaculture के अंदर इनका बहुत ही ज़्यादा इनका प्रोडक्शन किया जा रहा है। लेकिन इसके साथ ही साथ आजकल पॉलीकल्चर के जरिए कई अलग-अलग तरह की स्पीशीज़ को एक साथ करने का चलन बढ़ गया है क्योंकि इससे उत्पादन बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इसी तरह से जो हमारे West Bengal Anjana fish farm है वहाँ पे इन्होंने आईएमसी को जैसे कल्चर करके इन्होंने चार हज़ार kilogram per hectare per year इन्होंने उत्पादन कर एक रिकॉर्ड प्रोडक्शन इन्होंने किया था कतला, rohu और mrigal को कल्चर करके। इसी के साथ ही आजकल जो कंपोजिट फिश कल्चर है जिसमें कई अलग-अलग वैरायटी की स्पीशीज़ को एक साथ में कल्चर करके उससे बहुत ही बड़ा उत्पादन लिया जा रहा है। उसमें जैसे सात तरह की स्पीशीज़ जैसे grass carp, silver carp, catla, rohu, scale carp, mirror carp और तिलापिया, इतनी तरह की वैरायटी को एक साथ पच्चीस रेशियो पंद्रह रेशियो पंद्रह रेशियो तीस रेशियो चालीस रेशियो दस रेशियो और पंद्रह के रेशियो में इनको लेके इनका कल्चर करके बहुत ही बड़ा उन्होंने उत्पादन किया है।
तो इस वजह से जो कंपोजिट Fish farming है ये आज बहुत ही ज़्यादा लोगों में ये फेमस हो रही है, जो हमारे matsya utpadan करने वाले जो किसान हैं उनमें, ठीक है। इसके अलावा जो हमारे जो central inland Fisheries research institute है, जिसे हम सी I F R I बोलते हैं, इन्होंने भी इस बात को और साथ ही आई सी ए आर, इन्होंने भी इस बात को माना है कि कंपोजिट फिश कल्चर के जरिए हम अपनी हाई यील्ड बढ़ा सकते हैं मत्स्य का, यानी कि जो फिशेस हैं उसका उत्पादन बढ़ा सकते हैं और अपनी इनकम को भी बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो इसी वजह से जो आज ये डिफरेंट जो हमारे रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं वो इसी ओर ज़्यादा कंसंट्रेट कर रहे हैं कि किस तरह से कंपोजिट Fish farming के जरिए अलग-अलग कॉम्बिनेशन में फिशेस को लेकर के अपने छोटे से फार्म से ही हम बहुत बड़ा उत्पादन कर सकें, यानी कि जो उसके डिफरेंट जोन हैं, अलग-अलग जोन्स को पानी के अंदर जो अलग-अलग जोन में जो रहने वाली फिशेज हैं उन सभी जोन्स का इस्तेमाल करके अपने, अपने एक लिमिटेड फार्म में बहुत ही बड़ा उत्पादन करके अच्छी इनकम कर पाए। तो ये आज के किसान, आज के हमारे रिसर्च जो इंस्टीट्यूट है वो इस वे में काम कर रहे हैं। इसी के साथ ही मेरा ये आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा और आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करें और प्लीज़ शेयर भी ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर आप क्लिक कर लें ताकि जब भी मेरा कोई नया वीडियो आए तो आपको सबसे पहले मिले। Thank you.